तो फाइनलरी दोफ्तो इस टूर्डियों के लिए हमने आज एक नया टेबल खरीदा है जिसकी आज हम अन्बोक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे यह हमने फिल्प कार्ड से ओर्डर किया है तांस जार के आज पास किसकी प्राइज है अगर इस टेबल को आप आज पर्चेस कर करते हो HDFC के करेविट कार्ड से तो 500 रुपे की छूट भी मिल जाएगी लेकिन दोस्तों हमने इसको बजाज कार्ड से खरीता है नो पोश्ट EMI पर तीन किस्त के अंदर पेंग करना होगा इसकी EMI इसकी EMI 1700 के आज पास है तो इसकी अन्बोक्सिंग एंड रिव्यू बोक्स की पेकेजिंग भाई काफी मज़िदार बना के बेज़ा है क्योंकि रास्ते में टूट फूट न जाए, सॉफ्ट रेपर के अंदर तो फटा फट से इसको ओपन करते हैं और टेबल को फुल सेट अप करेंगे तो फाइनली दोफ्तो हमने पेकेज को अन्बोक्सिंग कर दिया रहा है टेबल को बाहर निकाल लिया तो दोफ्तो आपने देखा होगा पेकेजिंग कितनी शांदार करके बेज़ाता फिलिप काटने तो दोफ्तो आप जैसे कि देख सकते हो इसकी टेबल के साब में फॉर् करते हैं तो पड़ा पशे गाइस जिसकी अन्बोक्सिंग करके देते हैं इसके अंदर क्या देखने को मिलता है क्योंकि हमने टेबल को चेटर पढ़ने के लिए बिस पूल बस एक पेंचस रखा था अपने पास में और समान कुछ भी नहीं रखा था क्योंकि हमें पता था साथ में जो इसके साथ में झाये तो काफी जदा द लगाव इसकी बात हiya कुला है तो तो में यह और खास बात है में घेलने के लिए गोलमा बना के और बाहर से एक बनता बोर खिला था हमें तो हम ये उसके लिए ठेलने में भाई काफी जादा यूजफुल होने वाले काफी हैंड ग्रिप अच्छा बना रहता इसके लिए और वाई या तो कुछ डोको में सलने इसको सेटड़ करने के लिए जिसमें बताया गया है किस तरीकी से आपनको इसको सेट़़ रिए और यहां पर ये जो टेबल के लेक्स को सेट़़ करने में काफी जिप रिए होगी और यहाँ पर कुछ पैसकस दिये गए जो हम इसके टेबल के legs को setup करने में काफी ज़दा useful होगे तो फटा फट से हम इसके legs को setup करते है टेबल के bottom side में आपको छेट दिखाई देंगे जिसके उपर आपको ये लोहे की plate जो साथ में आई है इसको उपर रखे इसके साथ में जो screw आये हैं उनको tight करना है and setup करना है कची तरीके से फिर guys ये जो लोहे का leg है इसको भी आपको फिर round round करके इसको भी setup करना है कुछ इस तरीके से tight होने के बाद में ये पूरा इसके add हो जाएगा और legs के निचे bottom side में आपको ये duck and type में मिलेगा जिसको lose करने के बाद में आप table के size को हलका फोलका एक से दो inch customize भी कर सकते हो guys इसकी quality and material के बारे में बात करें तो ये plywood नहीं है guys जो एक चुनना और बूसा होता है उस लकड़ी से बनी हुई है और उपर की तरफ आपको softness feel होगा and बिल्कुल smoothly guys glossy feel है देखने में तो काफी ज़्यदा मज़दा आ रहे लेकिन दोस्तो इसके उपर आप ज़्यदा बारी बरका में या फिर बेट वेक नहीं सकते है guys क्योंकि तूटने का डर बना रहता है और ये 5000 रुपे की कुछ आसपास है तो इसकी price भी इसको देखती हुए कुछ ज़्यदा है तो friends अगर आप भी एक नया table खरीदना चाहते हो तो दोस्तो सबसे पहले try करें अपने आसपास मज़दी की store या फिर furniture वाली से क्योंकि वहाँ पे आपको costly और भी low price के अंदर मिल जाएगी दोस्तो कमेंट करके जुरूर बताए वीडियो कैसा लगा और अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe करें Thank you so much guys